Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. So Tata Steel की तरफ से और एक रिक्रूटमेंट लाया हूँ आपको लोगों के लिए, टाटा मेटालिक्स। ओके, जो स्टूडेंट जिन्होंने डिप्लोमा कर चुका है उनके लिए, ठीक है। तो कौन-कौन इसमें ब्रांच भाग ले सकता है, इसमें एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, मिनी और भी बहुत सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और इसमें यह भी बताऊँगी कि आप लोगों को ट्रेनिंग के बाद परमानेंट जॉब मिलेगा कि नहीं, कितना सैलरी मिलेगा, सब कुछ मैं आपको डिटेल्स के साथ बताऊँगा। एग्जाम्स वगैरह कैसा होगा, सब कुछ मैं डिटेल्स के साथ बताऊँगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इसमें यह भी बताऊंगा कि जो आप लोगों का जो एग्ज़ाम्स होगा इसमें, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, ये जो है एडवर्टाइजमेंट है recruitment for diploma training supervisor. Okay, Tata Metaliks की तरफ से आया है ये नोटिफिकेशन, ठीक है। पोजीशन मतलब पोजीशन क्या है इसका, for entry level candidate without experience. इसमें एंट्री कैंडिडेट जो एक्सपीरियंस नहीं है, अ, जिन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है, अ, तो यहाँ पे, अ, कर सकता है। यहाँ पे, अ, ट्रेनिंग वगैरह करवाया जाएगा, यहाँ पे सिलेक्शंस वगैरह होगा। सिलेक्शन के बाद या मतलब यहाँ पे वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। Okay, as a diploma training for a period of 1 year, and on successful completion of training there will be there may be a considered for permanent position as a supervisor in applicable designation as per the exa-, existing policy. ठीक है, यहाँ पे देखिए एक साल का ट्रेनिंग करवाया जाएगा। जो यहाँ, जिनका यहाँ पे सिलेक्शन होगा, जो डिप्लोमा स्टूडेंट जिनका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा एक साल का ट्रेनिंग के बाद, अगर उनका सक्सेसफुल ट्रेनिंग अ-, अगर हुआ तो उनको परमानेंट जॉब मिल जाएगा एज ए सुपरवाइजर के तौर पे, ठीक है, टाटा मेटालिक्स में, ठीक है। तो क्या क्या एरियाज ऑफ एंगेजमेंट है, क्या क्या आपको मिलेगा, देखिए प्रोजेक्ट्स एंड ऑपरेशन वगैरह में देखना होगा एंड मेंटेनेंस वगैरह करना होगा, अ, Kharagpur का, ठीक है। Kharagpur LOCATION है, यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट्स ऑपरेशन वगैरह करवाया जाएगा और मेंटेनेंस के लिए बोला जाएगा। ओके, टेक्निकल मिनिमम टेक्निकल क्वालिफिकेशंस की बात की जाए तो देखिए यहाँ पे जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग है, जो मैकेनिकल से बिलोंग करते हैं, मेटलर्जी, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन से जो लोग बिलोंग करते हैं ए आई सी टी इंस्टीट्यूट से, तो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं और एक्सपीरियंस मतलब मान लीजिए जो लोग डक्टाइल आयरन पाइप प्लांट या तो annealing, melting, mould shop, core shop से जिन्होंने एक्सपीरियंस लिया है तो वो लोग भी इसमें भाग ले सकता है। ओके, तो यहाँ पे बोला यहाँ पे फ्रेशर्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और जो, अ, एक्सपीरियंस्ड है, जिन्होंने कहीं से, अ, एक्सपीरियंस किया है, कहीं से अगर जॉब वगैरह किया है एक दो साल का, तो वो लोग यहाँ पे भाग ले सकता है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे ये भी बोला कि जिन्होंने डिप्लोमा किया है as a part time course या तो डिस्टेंस के थ्रू, वो लोग इसमें एप्लीकेबल या तो एलिजिबल नहीं है। ओके, मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड्स की बात की जाए तो आई साइट जो है सिक्स बाई सिक्स होना ज़रूरी है, नॉर्मल विजन होना चाहिए। ओके, इसी यही सबसे ही आप लोग का, अ, मेडिकल, क्योंकि देखिए एग्जाम के बाद यहाँ पे इंटरव्यू वगैरह और, अ, मेडिकल टेस्ट भी होगा, ठीक है। तो ये सब के बाद ही आप लोगों को यहाँ पे ज्वाइनिंग करवाया जाएगा। ओके, तो कंपेंसेशन की बात की जाए, freshers without experience will be paid stipend of rupees one thousand eighteen thousand per month. Okay, eighteen thousand आपको मिलेगा। And experience candidates compensation will be as per company's compensation and benefit norms. और जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट है वो कंपनी के जितने भी कंपनसेशन और बेनिफिट नॉर्म मिला के उन लोगों को मिलेगा। ओके, फ्रेशर के लिए एटीन थाउजेंड पर मंथ मिलेगा। ओके, स्पेशल इंस्ट्रक्शन क्या है, along with the form of the candidate should upload photograph, tenth twelfth certificate, ID proof, S C S T P W D certificate, है ना। तो कि यहाँ पे क्या बोला है, बोला कि यहाँ पे जो अपलोड करने के लिए बोला गया, यहाँ पे आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। ओके, टेंथ या तो ट्वेल्थ, अगर आपने टेंथ किया है तो टेंथ का भी अपलोड कर सकते हैं, ट्वेल्थ किया तो ट्वेल्थ का भी अपलोड कर सकते हैं। मार्कशीट, आईडी प्रूफ जैसे आधार कार्ड हो गया तो पैन कार्ड हो गया, जो आपके पास है अपलोड कर सकते हैं। जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना ज़रूरी है। ओके, और डिप्लोमा इंजीनियरिंग का फाइनल जो रिजल्ट है उसको अपलोड करना है, ठीक है। अगर ये सब अगर आप अपलोड नहीं करोगे तो आपका कैंसिल हो जाएगा। ओके, और सब कुछ करेक्ट डिटेल्स भरना ज़रूरी है। ओके, सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए, candidates who are eligible will be inform to appear for an online written test through proctoring exam mode. ठीक है, प्रॉक्टरिंग एग्जाम मोड मतलब इसका मतलब समझिए आप लोगों का ऑनलाइन एग्जाम होगा प्रॉक्टरिंग के थ्रू, या तो आप लोग घर से करवा जाएगा। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस लग रहा है एग्जाम जो है घर से होगा। ओके, तैयारी क्या करना है, आपने जो भी डिप्लोमा में पढ़ा है, डिप्लोमा में आपने जो जो सब्जेक्ट्स पढ़ा है वो सबको अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि उसी से बेसिस आप लोग का एग्जाम्स वगैरह में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ओके, और बुक की बात बुक की बात की जाए, एक बुक ले लीजिए Tata Steel जे ई टी करके, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग का बुक आता है, क्वेश्चन बैंक। अगर आप वो बुक ले लोगे तो आपके लिए बेटर रहेगा, उसमें सारा कुछ क्वेश्चंस वगैरह दिया हो तो आप उसके लिए प्रैक्टिस के लिए आप ले सकते हैं। ठीक है, अगर आप एग्जामिनेशन, अगर आप एग्जाम में क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ओके, और मेडिकल टेस्ट वगैरह भी होगा। Okay, written test interview dates will be communicated to the candidate through S M S, email या तो फ़ोन नंबर के माध्यम से आपको भेज दिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक कर सकते हैं। ओके, अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, सॉरी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। ओके, यहाँ पे applicant for new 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 sorry apply online new candidate और लॉगिंग लॉगिंग कैंडिडेट। ठीक है, पहले आपको न्यू कैंडिडेट में क्लिक करना है, करने के बाद आपके यहाँ पे ये सब फॉर्म भरना होगा, कौन सा पोजीशन आप लेना चाहते हैं, या तो अगर आप कौन सा पोजीशन से आप हो, या तो अगर फ्रेशर हो तो फ्रेशर में क्लिक कीजिएगा, एक्सपीरियंस हो तो एक्सपीरियंस में क्लिक कीजिएगा। ओके, तो अपना first name, middle name, last name दे दीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ दे दीजिएगा, एज है जो कि जो आपका एज है, age as on six September two thousand twenty one तक जो आपका एज है तो वही दीजिएगा। ओके, सिक्स सितंबर 2021 के बाद वाला जो एज है वो आप मत दीजिएगा। ठीक है, आप अपना कैलकुलेशन कर लीजिए, जिसका एज सिक्स सितंबर 2021 तक है तो वो लोग इसमें भर सकते हैं। ओके, तो जेंडर वगैरह दे दीजिए, कम्युनिटी कौन सा कास्ट से बिलोंग करते हैं ये दे दीजिएगा, पर्सन विद डिसेबिलिटी है कि नहीं दे दीजिएगा, अपना ईमेल एड्रेस, अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस दीजिएगा, क्योंकि जो भी कुछ भी अपडेट्स आता है एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी अपडेट आता है तो आपका ईमेल आईडी में ही आएगा। ओके, मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, मार्शल स्टेटस मैरिड है कि नहीं, अनमैरिड है कि नहीं दे दीजिएगा, फादर्स नेम दे दीजिएगा, select voter ID, select valid ID photo, जैसे आपका आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, इसमें से आपको जो भी देना है दे दीजिए। आईडी नंबर देना होगा आप, अगर आपका आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का आईडी नंबर दे दीजिएगा, ठीक है। Which device will you use for assessment, कौन सा डिवाइस आप यूज़ करना चाहते हैं, या तो आप लैपटॉप से या तो पीसी से या तो मोबाइल में, ठीक है। अगर आप मोबाइल से एग्जाम देना चाहते हो तो मोबाइल दे सकते हो, पीसी से देना चाहते हो तो दे सकते हो, या तो लैपटॉप से देना चाहते हो तो लैपटॉप से भी आप दे सकते हो, ठीक है। Address for correspondence and permanent address, मान लीजिए जिसका एड्रेस सेम है, घर चेंज नहीं किया तो दोनों दोनों में सेम एड्रेस भरना होगा। ये वाला भरने के बाद इसमें क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर आपका घर एक जगह लेकिन आपको दूसरा जगह ट्रांसफ़र कर दिया है, लेकिन परमानेंट घर आपका यहाँ पे है, है ना, तो परमानेंट एड्रेस में अपना परमानेंट एड्रेस दे दीजिएगा। और कॉरेस्पॉन्डेंस वाला एड्रेस मतलब आप जहाँ अभी रह रहे हो कुछ कारणवश, या तो आपका पापा का जॉब का कुछ ट्रांसफ़र वगैरह हुआ है, तो आप यहाँ पे वो वहाँ का एड्रेस दे सकते हो, ठीक है। एजुकेशन डिटेल्स दे दीजिए, टेंथ का, ट्वेल्थ का, आईटीआई का किया तो की दीजिएगा, नहीं तो मत दीजिएगा। डिप्लोमा का दे दीजिएगा, बीई बी टेक अगर किया है तो वो दे दीजिएगा, ठीक है। सब कुछ सिलेक्ट करने के बाद एक्सपीरियंस डिटेल्स, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो है तो दीजिएगा, नहीं है तो मत दीजिएगा, ओके। डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या फोटो फोटोग्राफ अपलोड करना है, सेंटर टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, बीई डिप्लोमा सर्टिफिकेट, डिप्लोमा अगर डिप्लोमा का सर्टिफिकेट जो है फाइनल ईयर का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, आईडी प्रूफ सर्टिफिकेट जैसे आधार कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, उसमें से एक आपने जो चूज़ किया था उसमें तो उसमें आपको अपलोड करना है। और अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे देना है। कास्ट सर्टिफिकेट जो एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं उनको देना होगा, नहीं नहीं है तो मत दीजिए, ओके। अगर आपके पास पर्सन, अगर आप पर्सन विद डिसेबिलिटी है तो उसका सर्टिफिकेट देना होगा। एंड रेज्यूमे, रेज्यूमे तो इम्पॉर्टेंट है, सबको देना ही होगा। रेज्यूमे मतलब आपका सब कुछ डिटेल्स वगैरह उसमें रहना ज़रूरी है, जैसे आपका नाम हो गया, आपका क्वालिफिकेशन क्या है, और आपका ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, सब कुछ इसमें मेंशन होना चाहिए विद फोटो के साथ। और अपना हॉबीज़, इंटरेस्ट जो जो है इसमें आपको मेंशन करना होगा रेज्यूमे में, ठीक है। करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे गाइडलाइंस में क्लिक करके सबमिट एंड कंटिन्यू में क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। करने के बाद आपका लॉगिन हो जाएगा आपके ईमेल आईडी में और आपका पास फ़ोन नंबर में आपका आपका एप्लीकेशन नंबर पहुंच जाएगा। वही एप्लीकेशन में वही एप्लीकेशन नंबर क्या करना है, आपको लॉगिन में क्लिक करना है। लॉगिन में क्लिक करना है, आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर दे दीजिएगा और डेट ऑफ बर्थ दे दीजिएगा। देने के बाद कैप्चा कोड डाल के अपना लॉगिन कर लीजिएगा और फर्दर प्रोसेस कर लीजिएगा, okay. Only for paid candidates में आपको फीस भी देना होगा, ओके। तो उम्मीद करता आपको ये क्लियर पता चल गया ये डिप्लोमा ट्रेनिंग वालों के लिए। तो वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.